हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, सावन के माह में पड़ने वाली शिवरात्रि 6 अगस्त को पड़ रही है। इस दिन महाअभिषेक किया जाएगा। पूज्य पंडित श्री pradeep ji mishra द्वारा यह आयोजन किया जा रहा है। यह अभिषेक आप भी अपने घर में कर सकते हैं। इसके लिए आवश्यक सामग्री क्या-क्या होगी वह आज इस वीडियो के द्वारा आप लोगों को बताती हूँ। आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आइए जानते हैं महाअभिषेक में लगने वाली सामग्री। सबसे पहले आपको गेहूं के 21 दाने गिन करके ले लेने हैं। 21 गेहूं के दाने बिना टूटे फूटे होने चाहिए। कमल गट्टे के 5 नग होने चाहिए। इस तरीके से कमल गट्टे का बीज होता है, इसके 5 बीज आपको चाहिए। कमल गट्टा कच्चा भी मिलता है तो उसके भी बीज आप निकाल सकते हैं। ऐसे 5 बीज आपको चाहिए। और सेंगे चावल चाहिए 108 नग। तो चावल के दाने भी टूटे फूटे ना हो, ये बात का ध्यान रखें आप। इसके बाद काली मिर्च चाहिए 21 दाने। 21 दाने काली मिर्च के अलग निकाल लें और कुछ काली मिर्च आपको अलग से लेनी है, वो भी मैं बताऊंगी। कुछ तिल के दाने रख लें, काली तिल चाहिए भगवान को अर्पित करने के लिए। एक धतूरे का फल चाहिए। इस तरीके से धतूरे का फल आसानी से कहीं भी मंदिर के पास मिल जाएगा आपको, आप खरीद सकते हैं, आसानी से कहीं भी मिल जाता है। इसके बाद बेलपत्र चाहिए हमें 21। टूटे फूटे बेलपत्र ना लें, 21 साबुत बेलपत्र आप ले लें। कुछ हमें 7 पत्तियां शमी की चाहिए। शमी की पत्तियां इस तरीके से होती हैं, इसका फूल भी इस कलर का होता है और ऐसा होता है, तो आप फूल मिल जाए तो वो भी ले लीजिए। 21 आपको फूल चाहिए गुलाब के। गुलाब के फूल 21 कहीं से भी आप ले आएँ। लाल कलर का गुलाब चाहिए, 21 लाल गुलाब चाहिए। इसके अलावा आप कोई भी फूल अलग से रख सकते हैं। भगवान को पूजा करने के लिए मालाएं लगा सकते हैं, तो मालाएं भी ले आएँ आप। भगवान शिव के अभिषेक के लिए कच्चा दूध लेना है, घी लेना है, शहद लेना है और शक्कर लेनी है, दही लेना है। इसके अलावा इत्र लेना है। इत्र भी आप भगवान शिव को जो इत्र चढ़ाया जाता है वही इत्र लें। इसके अलावा चंदन लेना है, सफ़ेद चंदन, पीला चंदन, कोई भी चंदन आप ले सकते हैं। इसके अलावा आपको 3 गोल सुपारियां चाहिए रहेंगी। इस तरीके की गोल सुपारी चाहिए, 3 चाहिए। आप अगर कोई भी सामग्री मिस कर रहे हैं तो इस वीडियो को रिपीट करके भी नोट कर सकते हैं इस तरीके से। और देखिए इसके बाद हमें रोली चाहिए रहेगी, मौली चाहिए रहेगी। मौली यानी कि कलावा जो होता है सूती, वो लेना रहेगा। इसके अलावा आपको कपूर लेना रहेगा, देसी कपूर मिल जाए तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है, तो आप देसी कपूर ले लें। इसके अलावा जनेऊ चाहिए रहेगी, तो इस तरीके से सूती सफ़ेद जनेऊ चढ़ाई जाती हैं, तो 2 सफ़ेद जनेऊ ले लें आप। इसके अलावा धूप बत्ती लेनी है, धूप बत्ती इस तरीके की होती है, देख लीजिए। और इसके अलावा आपको घी के 2 दीपक चाहिए रहेंगे, 2 दीपक ले लें। इसके अलावा काली मिट्टी चाहिए रहेगी, साफ़ सुथरी काली मिट्टी ले लें जो कि शिवलिंग बनाने में ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा मौसम के हिसाब से कोई भी 2 फल ले सकते हैं। मिठाई लेना है, मिठाई आप अपने मन अनुसार कोई भी ले सकते हैं। और शिवलिंग बनाने में आपको काली मिर्च का इस्तेमाल करना है, तो काली मिर्च को पीस करके शिवलिंग बनाएं। शिवलिंग को अच्छी तरीके से आप अपने अंगूठे और एक मुट्ठी के हिसाब से ही बनाएं, इतना बड़ा बनाएं कि आपके अंगूठा और एक मुट्ठी ज़मीन पर रखें उतनी ही उसकी ऊंचाई होनी चाहिए। और शिवलिंग बनाएं और यह शिवलिंग पहले से ही बना करके रख लें एक दो घंटे पहले से, और फिर आप शाम को सात से आठ के बीच में भगवान शिव का अभिषेक कर सकते हैं। आपको pooja vidhi भी इस चैनल के द्वारा बताई जाएगी किस तरीके से पूजा की जाएगी। तो आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। भगवान शिव से जुड़ी हर एक पूजा पाठ कथा कहानियाँ इस चैनल के द्वारा आप लोग को दिखाई जाएंगी। आप लोग सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए। कोई जानकारी लेनी है तो आप प्रश्न पूछ सकते हैं। Thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।